मैं तुम्हारे बारे में तो चीज़ प्रेडिक कर सकता हूँ First, you are unable to attract beautiful girls Second, you are not successful और लाइफ में तुम्हारे कोई meaningful purpose नहीं है और ये प्रेडिक करना बहुत ही simple भी है क्योंकि होगा भी कैसे Because हर रोज तुम Pond वीडियो देखके, मास्टरबरेट करके तुम अपने semen, sexual energy और time को बरबात कर रहे हो That's why watching Pond is making you weak, timid, unattractive and makes you feel like a loser तुम्हारे अंदर जब sexual urge उच रहा है जो की पूरी तरह से normal है तब तुम अपने phone पे जाके Pond Sights खोल रहे हो और घंटों वहाँ पे अपने brain को भरपूर डोपामीन देके pleasure ले रहे हो और बाद में ejaculate करके अपने कीमती sexual energy जो की बहुत ही powerful है उसको waste कर रहे हो यह तुम continue करते रहो, मैं बोल रहा हूँ chances बहुत है you'll never become highly successful in your life nor you can get a high quality omen and sustain a good relationship पर अगर तुम porn देखना बंद कर दो और start practicing nofap तो पहले-पहले कुछ दिन it will feel hard बट क्योंकि तुम अपने अंदर के sexual energy को waste नहीं कर रहे हो ejaculate करने में, अब इसको तुम दूसरे किसी चीज में काम में लगा सकते हो और जब तुम porn नहीं देख रहे होगे you'll get attracted towards real life girls तुम्हें लड़कियों के साथ बात करने का desire आएगा and you'll get sexually attracted towards them तब घर से और अपने फोन से बहार निकल के real girls के साथ जाके बात करो पहले पहले तुम्हें ड़ लगेगा पर मैं दावे के साथ बोल सकता हूँ अपने फोन में कुछ unreal virtual चीज देख के हिलाने से ये कही ज्यादा benefit देगा तुम्हें और जब तुम ज्यादा pawn consume करते हो तब ज्यादा hard work नहीं कर सकते you'll not feel like doing anything because तब कुछ ना करके ही सिर्फ एक click से तुम्हें बहुत pleasure मिल जा रहा है जो कि exercise या कुछ अच्छे करने के pleasure से बहुत ही ज्यादा होता है इसलिए सिर्फ pawn देख के हिलाने से ना तो अपने self improvement में ना अपने goals के पीछे काम कर पाओगे you'll end up as a loser